नमस्कार, मैं आपकी होस्ट यशस्वी गुप्ता आप सभी का स्वागत करती हूँ Live Law पर। आज मैं बात करने जा रही हूँ byju's के liquidation यानी दिवालियेपन की चल रही कार्रवाई के बारे में। साल 2011 में स्थापित एक Indian multinational education technology company byju's, जिसके फाउंडर हैं byjuraveendran। ये company boardofcontrolforcricketinindia यानी bcci को एक सौ अट्ठावन करोड़ रुपए का भुगतान न करने के कारण दिवालियेपन यानी इंसॉल्वेंसी या परिसमापन यानी liquidation का सामना कर रही है। ये एक ऐसी घटनाक्रम है जो इस बात पर सवाल उठाता है कि तमाम वेंडर्स और कस्टमर्स के अलावा टीचर्स सहित एम्प्लॉयज का क्या होगा। चलिए विस्तार से इस पूरे मुद्दे को समझते हैं। इस मामले की शुरुआत हुई byju's का जुलाई 2019 में bcci के साथ किया गया टीम स्पॉन्सर अग्रीमेंट से। इस अग्रीमेंट ने byju's को क्रिकेट प्रसारण के दौरान इंडियन क्रिकेट टीम को किट पर अपना लोगो छापने और अपना ब्रांड को प्रमोट करने का अधिकार दिया। बदले में byju's ने स्पॉन्सरशिप फी का भुगतान करने पर सहमति व्यक्त की। हालांकि byju's ने मार्च 2022 तक अपने भुगतान को पूरा किया और जून 2022 में India साउथ अफ्रीका सीरीज के लिए भी फी सेटल कर दिया, लेकिन byju's बाद के सबसीक्वेंट इनवॉइसेस यानी जो बाकी के पैसे उसे देने थे उसका भुगतान नहीं कर पाया। अग्रीमेंट के अनुसार byju's को एक सौ अट्ठावन करोड़ रुपए bcci को देना बाकी था। byju's की ओर से एक सौ अट्ठावन करोड़ रुपए का भुगतान न किए जाने के मामले में bcci ने nclt यानी nationalcompanylawtribunal में byju's के खिलाफ कार्रवाई शुरू की। आगे बढ़ते हुए 16 जुलाई 2024 को nclt ने दिवालियेपन यानी इंसॉल्वेंसी प्रोसीडिंग्स के लिए insolvency and bankruptcy code 2016 के तहत thinkandlearnprivatelimited, जो कि byju's की कंपनी है, उसको दिवालियेपन की कार्रवाई के लिए स्वीकार किया। अब जिन्हें नहीं पता उन्हें मैं बता दूं कि इंसॉल्वेंसी यानी दिवालियेपन की प्रक्रिया क्या होती है। इसके अंतर्गत अगर कोई कॉर्पोरेट डेटर यानी वो व्यक्ति जिसने क्रेडिटर या बैंक से लोन या कोई अमाउंट लिया है वो उसे वापस नहीं कर पाता तो दिवालियेपन की कार्यवाही को nclt के समक्ष एप्लीकेशन फाइल करके शुरू किया जा सकता है। इस प्रोसेस की शुरुआत के बाद आमतौर पर दो परिणाम होते हैं, कंपनी को रिवाइव करना यानी पुनर्जीवित करना या कंपनी का liquidation या परिसमापन में जाना। चलिए byju's के मामले को समझते हैं। nclt ने Insolvency Process यानी दिवालियेपन की कार्रवाई के दौरान कंपनी के संचालन की देखरेख के लिए इंटरिम रिजॉल्यूशन प्रोफेशनल यानी आईआरपी नियुक्त किया। आईआरपी का मतलब होता है कि कोई ऐसा पर्सन जो शॉर्ट टर्म के लिए किसी निर्धारित इंसॉल्वेंसी रिजॉल्यूशन प्रोसेस यानी दिवालियेपन की प्रक्रिया को पूरा करने के लिए nclt उसे अपॉइंट करता है। इंटरिम रिजॉल्यूशन प्रोफेशनल की भूमिका में कंपनी के वित्तीय दायित्व को संबोधित करने के लिए कमिटी ऑफ क्रेडिटर्स यानी सीओसी का भी गठन किया गया। एक बार कमिटी ऑफ क्रेडिटर्स स्थापित हो जाने के बाद कंपनी के ऋणों के लिए समाधान खोजने के लिए समय दिया गया और साथ ही कहा गया कि संभावित रूप से कंपनी की नीलामी प्रक्रिया के तहत बोली लगाई जाएगी, जिसके लिए इंटरेस्टेड पार्टीज को आमंत्रित किया जाएगा। इस प्रोसेस का लक्ष्य बकाया राशि वसूल कर कंपनी को पुनर्जीवित यानी रिवाइव करना था। और अगर सीओसी खरीदार खोजने में विफल रहती है तो ट्राइब्यूनल byju's के liquidation यानी परिसमापन का आदेश दे सकती है।
इस मामले में आगे byju's ने कर्नाटका high court में रिट याचिका दायर की, जिसमें nclt के दिवालियेपन आदेश को तब तक निलंबित करने की मांग की गई जब तक कि nclat यानी nationalcompanylawappellatehtribunal उनकी अपील पर सुनवाई नहीं कर लेता। हालांकि इस रिट याचिका को high court ने स्वीकार नहीं किया। मामले में आगे बढ़ते हुए byju's ने nclat में अपील दायर किया। nationalcompanylawappellatehtribunal nationalcompanylawtribunal यानी nclt के ऑर्डर के खिलाफ अपील पर सुनवाई करती है। वर्तमान मामले में nclat की चेन्नई बेंच ने अपील के दौरान byju's और bcci के बीच एक सौ अट्ठावन करोड़ के आपस में सेटलमेंट को मंजूरी दे दी थी। मामले की सुनवाई कर जस्टिस राकेश कुमार जैन ने कहा कि सीओसी यानी कमिटी ऑफ क्रेडिटर्स ने इस सेटलमेंट को रिव्यू किया और इसे सही पाया। ट्राइब्यूनल ने बोला कि इस सेटलमेंट का भुगतान byju's के फाउंडर byjuraveendran के भाई और कंपनी के मेजर शेयर होल्डर रिजु रविंद्रन द्वारा किया जाएगा। इस फैसले से byju's को राहत मिल गई, लेकिन ये सेटलमेंट सिर्फ byju's और bcci के बीच हुआ था। bcci की तरह byju's के और भी लेनदार यानी क्रेडिटर्स हैं, जिनमें से एक है एक अमेरिकी company Glass Trust Company LLC. Glass Trust Company LLC ने चौदह अगस्त दो हज़ार चौबीस को supreme court में nclat के ऑर्डर के खिलाफ याचिका दायर की, जिसके बाद supreme court ने nclat के आदेश पर रोक लगा दी। इस मामले की सुनवाई chief justice D Y Chandrachud, justice J B Pardiwala और जस्टिस मनोज मिश्रा के बेंच ने की, जिसमें ग्लास ट्रस्ट कंपनी एलएलसी ने byju's और bcci समझौते का विरोध किया था, जिसमें कोर्ट ने अगले आदेश तक एक सौ अट्ठावन करोड़ रुपए की राशि एक अलग अकाउंट में रखने के लिए यानी एस्क्रो अकाउंट में जमा करने का निर्देश दिया। एस्क्रो अकाउंट एक ऐसा बैंक अकाउंट होता है जिसमें दो पार्टीज के बीच के वित्तीय भुगतान तीसरी पार्टी अपने पास रखता है और उसे फैसले के बाद देता है। इस मामले में सीजेआई ने स्पष्ट किया कि न्यायालय केवल राशि को एस्क्रो अकाउंट में रखने के लिए कह रहा है, न्यायालय में जमा करने के लिए नहीं। supreme court के स्टे ऑर्डर के कारण byju's के खिलाफ दिवालियापन की कार्रवाई फिर से शुरू हो गई। ग्लास ट्रस्ट की ओर से पेश वकील ने दलील दी कि nclat ने इंसॉल्वेंसी प्रोसीडिंग्स यानी दिवालियापन की कार्रवाई के सेटलमेंट और टर्मिनेशन की अनुमति देने के लिए nclat रूल्स के रूल ग्यारह के तहत अपनी इनहेरेंट पावर्स का इस्तेमाल करके गलती की है। byju's की ओर से पेश वकील ने कहा कि इंसॉल्वेंसी पिटीशन खुद bcci ने दायर की है और समझौते के आधार पर इसे बंद करने में कुछ भी गलत नहीं है। साथ ही ग्लास ट्रस्ट कंपनी एलएलसी bcci के साथ रिजु रविंद्रन के व्यक्तिगत पैसे से किए गए निपटान के खिलाफ अपील नहीं कर सकता। इस मामले में खंडपीठ ने पूछा कि जब byju's पर पंद्रह हजार करोड़ रुपए से अधिक का कर्ज है तो उसने अकेले bcci से एक सौ पचास करोड़ रुपए का कर्ज क्यों चुकता किया, और पूछा कि nclat इस तरह के निपटान को कैसे मंजूरी दे सकती है। अब वर्तमान में इस मामले में supreme court ने nclat यानी nationalcompanylawappellatetribunal के आदेश को खारिज कर दिया, जिसमें byju's के खिलाफ दिवालियापन की कार्रवाई बंद कर दी गई थी। इस आदेश में bcci के साथ करीब एक सौ करोड़ रुपए के समझौते को स्वीकार किया गया था। कोर्ट के अंतरिम आदेश के अनुसार बीसीसीआई द्वारा जमा की गई और एस्क्रो अकाउंट में रखी गई एक सौ अट्ठावन करोड़ रुपए की राशि कमेटी ऑफ क्रेडिटर्स के एस्क्रो अकाउंट में जमा की जाएगी और उनके द्वारा ही रखी जाएगी। इस मामले में आगे की कार्रवाई अभी जारी है। तो ये थी अब तक की अपडेट byjus इंसॉल्वेंसी मैटर पर। इस मामले में आगे क्या अपडेट्स आते हैं जानने के लिए बने रहे हमारे साथ और ऐसे इंटरेस्टिंग legalupdates के लिए फॉलो करें LiveLaw। और साथ ही इस मुद्दे पर आपके क्या विचार हैं हमसे कमेंट सेक्शन में जरूर शेयर करें। मिलती हूँ आपसे अगले इंटरेस्टिंग legalupdate के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, थैंक यू।